गुद मॉर्णिंग स्टुडेंग क्लास फर्स्ट बचो हम आपको कम्प्यूटर में चैप्टर 2 का पेर नंबर 11 पढ़ा रहे हैं पेर नंबर 11 में है कीबोर्ड तो चलिए हम पढ़ाते हैं आपको कीबोर्ड different types of keyboard Bivhin Prakaar के keyboard यह keyboard has different buttons on it which are called keys एकीबोर्ड एकीबोर्ड में has different Bivhin Prakaar की buttons on it विभिन प्रकार की बटन होती है बिच आरकार्ड जो कहलाती है क्या कहलाती है कीज कहलाती है एक कीबोर्ड में बिभिन प्रकार की बटने होती है जो कीज कहलाती है and whatever is typed on the keyboard can be seen and read on the monitor और जो भी हम type करते हैं keyboard से can be seen हम देख सकते हैं read on the monitor हम keyboard से जो भी type करते हैं वो हम monitor पर देख सकती हैं और उसको पढ़ सकती हैं ओके बच्चो एक keyboard has more than 100 keys or the button एक keyboard में 100 से ज्यादा keys or button होती है ठीक है एक keyboard has more than 100 keys or the button एक keyboard में 100 से ज्यादा बटन और 3 होती हैं अब आता है आपका mouse इसमें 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 इसमे ये 3 button mouse इसमें भी 3 button होते हैं mouse में इसमें scholar mouse ये smaller mouse है ये wireless mouse इसमें wireless मेज़ा इसमें तार नहीं हता है wireless mouse है ए सदेबुए चलिए Mouse The name of this device is diverged from its shapes इस device का नाम इसके shape के आकार से बना है इसके आकार को देखके बनाया गया है या इसके आकार की बज़े से इसका नाम माउस रखा गया A mouse is used A mouse, M-O-U-S-E mouse is used to move around on the screen यह mouse जो होता है यूज किया जाता है स्क्रीन पर इसक्रीन जो monitor की स्क्रीन होती है उसके उपर इसको move करने के लिए जहां में प्लिक करनी होती है तो हम जब इसको गुमाते हैं तो यह वहीं पर प्लिक हो जाता है यह हमें कोई चीज सेलेक्ट करनी होती है तो हम माउस का यूज करते हैं बच्चो It is also used to draw picture or selecting virus commands on the monitor It is also It is also यह दपी यह use किया जाता है to draw the picture पिच्चर को draw करने में और selecting और select करने में virus command on the monitor और जो भी command monitor पर देते हैं उसमें भी इसको use किया जाता है processing of the mouse button is called clicking जो mouse button से हम लोग press करते हैं उसको क्या कहते हैं click करना कहते हैं उसको clicking करते हैं ठीक है तो वो क्या कहलाता है clicking करना कहलाता है click करना ठीक है एक mouse में दो या तीन बटन होती हैं एक mouse is also called as pointing device तो बच्चों आज आप लो यहीं तक पढ़ेंगे इसकी बाद जब लास्ट वीडियो आएगा उसकी बाद में आपको आगे का पढ़ाया जाएगा उसकी आपको मैं यहां पर वर्ड मीनिंग दोंगी वह आप लोग में कंप्यूटर की नोट बूग में राइट करेंगे और की बोर्ड और माउस का फीगर बनाएंगे अपनी नोट बूग में इधर इन में ट्राइड मीनिंग दिखेंगे और एक साइड में आप लोग फीगर बनाएंगे ओके बच्चों ओके